जिला अस्पताल सहित जन्पत में 70 केंद्रों पर 18,978 लोगों को कोवीट का टीका करण किया गया जिसमें फर्स्ट रोज लेने वालों में 14,782 लोग और सेकेंड रोज लेने वालों में 4,196 लोग शामिल रहें मंगलवार को जिला अस्पताल के संकरमण विभाग एवं महिला अस्पताल में वैक्सिनेशन कराने वालों की काफी भीड देखी गई इसके बावजूद वैक्सिनेशन कराने वालों में काफी उत्साह देखा गया जिसके संबंद में अडिसनल सेमो डॉक्टर नीरेश पांडे ने बताया कि मंगलवार को प्रतम और सेकेंड डूस लेने वालों में कुल 18,988 लोगों को कोरोना रोधी ठीका लगाये गया एडिसनल सेमो ने जनता से अपील किया है कि लोग कोरोना पोटकॉल का पालन करते हुए वैक्सिनेशन कराये तथा केंद्रों पर ज़्यादा भीर ना लगाए इस संबंद में गुरकपूर नीउस से बात करते हुए एडिसनल सेमो डॉक्टर नीरेश पांडे ने कहा संद्याद आ डान करते हुएए जैतै कि अपक हुएए बंब्स के मताली नहीं सम की कल्या न दिए कंदकर लाह ये। आज कुल सतर जगह पर कोई टीका करण का काम चल रहा है आज का लक्षे सोला हजा रखा गया है और हमें पूर्ण विश्वास है कि हम इसको प्राप्त कर लेंगे झाल